अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के कहकशां के किताब से चैप्टर नंबर 31, जिसका नाम है Kamil Inqalab. क्या नाम है? Kamil Inqalab, जिसको इंग्लिश में कहते हैं Total Revolution और हिंदी में कहते हैं संपूर्ण क्रांति। और याद कीजिए आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास का जो हिंदी का चैप्टर नंबर 3 है उसका भी नाम है संपूर्ण क्रांति। यानी कि जो चीज़ आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के हिंदी के चैप्टर नंबर 3 में पढ़ना है वही चीज़ आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के चैप्टर नंबर 31 में पढ़ना है। तो अगर आप लोग ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का चैप्टर नंबर 3 संपूर्ण क्रांति पढ़ चुके हैं, जो कि मैं आप लोग को हाल ही फिलहाल में पढ़ाई थी, अभी इसका प्रीवियस वीडियो आप लोग देख सकते हैं, ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, ठीक। तो अगर आप लोग चैप्टर 3 हिंदी का पढ़ चुके हैं तो ये चैप्टर जो है ना आप लोगों के लिए एकदम हलवा लगने वाला है। जैसे कि हलवा बस मुंह में डालो और मेहनत नहीं करना है, बस निगल लेना है, ठीक। बिल्कुल उसी तरह अगर आप लोग चैप्टर नंबर 3 हिंदी का पढ़ चुके हैं तो ये भी आप लोगों के लिए एकदम हलवा लगेगा, सिर्फ पढ़ते जाना है और डायरेक्ट माइंड में घुसते जाएगा, यानी कि समझ में आते जाएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि जो लोग चैप्टर नंबर 3 हिंदी का नहीं पढ़े हैं उनको नहीं समझ में आएगा, बिल्कुल समझ में आएगा, लेकिन आप लोगों को थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि आप लोगों के लिए नई बात लगेगी। लेकिन अगर जो स्टूडेंट ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का चैप्टर नंबर 3 पढ़ चुके हैं तो वहाँ पर वो पढ़ लिए हैं, उसके बाद से जब इसको पढ़ेंगे तो उनके लिए ये नई बात नहीं होगी, है ना। तो ये चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाह रही हूँ, ठीक। तो वहीं पर चैप्टर नंबर 3 वहीं पर मैं आप लोगों को बताई थी कि Kamil Inqalab यानी कि संपूर्ण क्रांति की शुरुआत कब हुई, तो 5 जून 1974 ईस्वी को। किसके नेतृत्व में? तो jaiprakashnarayan के नेतृत्व में। और jaiprakashnarayan Kamil Inqalab यानी कि संपूर्ण क्रांति क्यों किए? क्योंकि भारत में भूख, महंगाई, भ्रष्टाचार, बेरोजगार सब कुछ था, नौकरी नहीं मिलती थी, ठीक, शिक्षा प्रणाली अच्छी नहीं थी, चुनाव प्रणाली प्रत्यक्ष नहीं थी, ठीक है, घपले घोटाले बहुत ज़्यादा होते थे, रिश्वतखोरी चलती थी, घुसखोरी चलती थी। तो ये सारी चीज़ें थी जिसकी वजह से jaiprakashnarayan जो है ना पटना के गांधी मैदान में Kamil Inqalab की घोषणा कर दिए, यानी कि संपूर्ण क्रांति का नारा दे दिए, ठीक। तो ये सारी बात थी। तो सबसे पहले हम लोग jaiprakashnarayan के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां बुक में, वो सारा चीज़ पढ़ेंगे। वैसे तो jaiprakashnarayan के बारे में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, जब ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का चैप्टर नंबर 3 पढ़ा रही थी तो वहाँ पर उसमें मतलब jaiprakashnarayan के बारे में और भी ज़्यादा डीपली बताया गया है, ठीक। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि वो सबसे पहले देख लीजिएगा, फिर ये आप लोगों के लिए एकदम आसान लगेगा, ठीक। फिर भी हम लोग jaiprakashnarayan के बारे में चलिए समझ लेते हैं। jaiprakashnarayan का बचपन का नाम था बाउल, लोग बाउल कहकर पुकारते थे। फिर ये आगे जाकर थोड़े बड़े हुए तो जेपी के नाम से मशहूर हो गए, जे से जय और पी से प्रकाश, जेपी, ठीक। और फिर जब ये समाज सेवा करने लगे और संपूर्ण क्रांति की घोषणा किए थे ना, उसी वक्त जो है jaiprakashnarayan को लोग लोकनायक कहने लगे, यानी कि लोगों का नायक, जो हमेशा लोगों की सेवा करता है, समाज सेवा करता है, ठीक। तो jaiprakashnarayan को आ, किस नाम से ये प्रसिद्ध थे, याद रखिएगा, लोकनायक।
आगे बढ़िए, इनकी पैदाइश की बात कर लें तो जयप्रकाश नारायण की पैदाइश यानी कि इनका जन्म हुआ था 11 अक्टूबर उन्नीस सौ दो ईस्वी को सीताब दियारा गांव में। और ये जो सीताब दियारा गांव है यूपी के बलिया और बिहार के सारण ज़िले में फैला हुआ है। सीताब दियारा गांव में जयप्रकाश नारायण की पैदाइश हुई और इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम था हरसू दयाल, ठीक है। पटना कॉलेजिएट स्कूल के सात क्लास में ये दाखिल हुए, यानी कि पटना कॉलेजिएट स्कूल जो था उसमें सेवन्थ क्लास में इनका एडमिशन हुआ और वहाँ पर पढ़ाई किए। और पढ़ाई कर लेने के बाद स्कूल के बाद ये पटना कॉलेज में दाखिला हुए, यानी कि स्कूल में पढ़ाई कर लिए तो उसके बाद से ये पटना कॉलेज में इनका एडमिशन हुआ और सरकार की तरफ से इनको स्कॉलरशिप भी मिली। और तहरीक आज़ादी की वजह से ये पटना कॉलेज छोड़ दिए। पटना कॉलेज में ये साइंस के सब्जेक्ट से ये इंटर कर रहे थे, आईएससी कर रहे थे, ठीक है। लेकिन तहरीक आज़ादी यानी कि आज़ादी का आंदोलन जब चल रहा था, गांधी जी असहयोग आंदोलन चला रहे थे, उन्नीस सौ बीस में ये कर रहे थे, ठीक है। तो गांधी जी बोले थे असहयोग आंदोलन के दौरान कि अंग्रेज़ों का संपूर्ण बहिष्कार करो, अंग्रेज़ों का कोई भी सामान यूज़ मत करो, यहाँ तक कि अंग्रेज़ों के बनाई हुई स्कूल में भी तुम लोग मत पढ़ो, ठीक। और इसीलिए जो है ना जयप्रकाश नारायण गांधी जी की बात मानते हुए ये अंग्रेज़ों का बनाया हुआ स्कूल छोड़ दिए, इनकी पटना कॉलेज छोड़ दिए और बिहार विद्यापीठ से ये आईएससी किए, ठीक, इंटर किए। साइंस के स्टूडेंट थे ना और पास भी कर लिए आईएससी। और उसके बाद से साइंस पास करने के बाद प्रोफेसर फूलदेव सहाय वर्मा के पास चले गए, ठीक, वहाँ पर शिक्षा लेने के लिए फुलदेव प्रोफेसर फुलदेव सहाय वर्मा के पास, ठीक। क्योंकि जब गांधी जी आंदोलन शुरू किए थे, असहयोग आंदोलन, तो उस वक्त तो गांधी जी बोले थे कि अंग्रेज़ों का स्कूल में मत पढ़ो तुम लोग, ठीक। तो जयप्रकाश नारायण क्या कर दिए, पटना कॉलेज छोड़ दिए और विद्या बिहार विद्यापीठ से क्या कर लिया, आईएससी कर लिए। लेकिन अचानक जो है ना गांधी जी असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिए, बंद कर दिए, ठीक। वो चौरी चौरा हत्याकांड हो गया था उसके वजह से। तो अब जयप्रकाश नारायण गांधी जी के कहने पर ही क्या किए थे, स्कूल छोड़े थे, अपना कॉलेज छोड़ दिए थे, पढ़ाई छोड़ दिए थे। अब अचानक वो आंदोलन बंद कर दिए तो अब इनका क्या होगा, इनकी ज़िंदगी इसी तरह डेढ़ साल तक गुजरी, ठीक। और उसके बाद से उन्नीस सौ बीस में प्रभावती से शादी हो गई। देखिए जयप्रकाश नारायण के वाइफ यानी कि उनकी पत्नी का क्या नाम था, तो प्रभावती, प्रभावती देवी, ठीक। ये जो प्रभावती देवी थी यानी कि जयप्रकाश नारायण की जो वाइफ थी प्रभावती देवी, ये ब्रज किशोर प्रसाद की लड़की थी यानी कि बेटी थी, ब्रज किशोर प्रसाद, याद रखिए। और ये जो ब्रज किशोर प्रसाद थे ये वकील भी थे, ठीक। आगे बढ़िए, 15 मई 1922 को तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका रवाना हो गए। 1920 में तो जयप्रकाश नारायण अपना क्या कर दिए थे, पढ़ाई छोड़ दिए थे गांधी जी के कहने पर, असहयोग आंदोलन चल रहा था, ठीक। उसके बाद से अचानक गांधी जी के असहयोग आंदोलन बंद बंद कर देने के बाद क्या हुआ, जयप्रकाश नारायण की डेढ़ साल तक मतलब इसी तरह ज़िंदगी गुजरा। उसके बाद से 15 मई 1922 को ये सोचे कि मुझे क्या करना चाहिए, अमेरिका जाना चाहिए पढ़ाई करने के लिए। इनके पापा की हैसियत नहीं थी, इनके पिताजी की हैसियत नहीं थी कि अमेरिका मतलब भेज कर पढ़वा सके, लेकिन फिर भी जयप्रकाश नारायण जो है 15 मई 1922 को तालीम हासिल शिक्षा प्राप्त करने के लिए ये अमेरिका चले गए। और जब ये गए थे अमेरिका पढ़ाई करने के लिए ना, उस वक्त भारत में क्या नारा, मतलब भारत में लोग नारा लगाने लगे थे कि अमे Jaiprakashnarayan अमेरिका का दलाल है, अमेरिका का दलाल है। मतलब सब लोगों को लगा कि जयप्रकाश नारायण अमेरिका का दलाली करने जा रहा है, जबकि जयप्रकाश नारायण पढ़ने के लिए वहाँ पर गए थे। और जब इनके पास तो है, इनके पिताजी के पास हैसियत नहीं थी कि अमेरिका भेज कर पढ़ाएं, लेकिन फिर भी गए थे। और वहाँ पर जो छोटा-छोटा जाति का काम होता है, चप्पल सिलना, जूते पॉलिश करना, होटल में क्या करना, काम करना, रेस्टोरेंट आप बोल सकते हैं वेटर के तौर पर, तो ये छोटे-छोटे काम किए थे और जो उससे पैसा मिलता था उससे ये पढ़ाई करते थे, ठीक है। और लोग इनको भारत में बहुत ज़्यादा जलील किए थे, अमेरिका का दलाल कह दिए थे, ठीक। तो ये सारी बात थी। और उन्नीस सौ उनतीस के सितंबर में हिंदुस्तान फिर वापस लौट आए जयप्रकाश नारायण। और ये पीएचडी भी नहीं कर पाए क्योंकि इनकी माँ का जो है ना तबीयत हमेशा ख़राब रहता था, तो उन्नीस सौ उनतीस के सितंबर महीने में ये वापस हिंदुस्तान लौट आए और उन्नीस सौ तीस में गिरफ़्तार हुए और नासिक जेल में जो है ना उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी तक रहे। उन्नीस सौ उन्नीस सौ तीस में ये गिरफ़्तार हो गए और नासिक जेल में इनको उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी तक रखा गया और उन्नीस सौ बयालीस आंदोलन में फिर गिरफ़्तार हो गए ये। उन्नीस सौ तीस से उन्नीस सौ तैंतीस तक तो ये जेल में रहे, फिर ये बयालीस में जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था उस वक्त जो है ना फिर गिरफ़्तार हो गए और हज़ारीबाग में इनको बंद कर दिया गया। लेकिन सत्रह फीट ऊंची दीवार को ये कूद कर, मतलब आप क्या बोल सकते हैं, जेल का जो है दीवार जो सत्रह फीट ऊंची रहती है, उतना ऊंचा दीवार जो है ना वो कूद कर और जेल से भाग गए थे, ठीक है। और मतलब कहा जाता है कि अगर जयप्रकाश नारायण जेल से नहीं भागे रहते ना तो शायद जो है भारत छोड़ो आंदोलन वो कामयाब नहीं होता। तो याद रखिएगा, जयप्रकाश नारायण हज़ारीबाग के जेल में जब कैद थे उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, तो सत्रह फीट ऊंचाई की दीवार से ये कूद कर और जेल से भाग गए थे, ठीक है। लेकिन फिर भी इनको आखिरकार गिरफ्तार कर लिया गया और लाहौर किला में रखा गया। फिर भी इनको फिर से गिरफ़्तार कर लिया गया और लाह-, लाहौर किला में रखा गया और फिर लाहौर से इनको आगरा जेल में ले जाकर मुंतकिल कर दिया गया, मतलब जे-, जेल को चेंज कर दिया गया, लाहौर से आगरा इनको ट्रांसफ़र कर दिया गया। और ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को जेल से बाहर निकले। देखिए उन्नीस सौ बयालीस में ये जब भागे थे जेल से, तो फिर इनको जब कैद कर लिया गया, फिर लाहौर से इनको आगरा जेल में ट्रांसफ़र कर दिया गया और उस वक्त से मतलब वो जेल ही में थे और ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को ये जेल से बाहर आए, ठीक है। और उसके बाद से उन्नीस सौ चौहत्तर में बिहार के तालिब इल्मों के तहरीक की क़यादत हाथ में लेकर एक कामयाब मुल्क गैर अवामी तहरीक का बुनियाद रख, तहरीक की बुनियाद रखी। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि उन्नीस सौ चौहत्तर में जो यूपी और बिहार के छात्र छात्र आंदोलन किए थे, वही बात बोला है तालिब इल्मों की तहरीक, यानी कि छात्र आंदोलन जो है ना, छात्र आंदोलन हुआ था, तो उस वक्त जयप्रकाश नारायण छात्र आंदोलन की अध्यक्षता किए थे, उन्हीं के नेतृत्व में छात्र आंदोलन हो रहा था। और उसी वक्त जो है ना छात्र आंदोलन के दौरान ही Kamil Inqalab यानी कि संपूर्ण क्रांति की ये घोषणा किए थे, ठीक। आगे बढ़िए, उन्नीस सौ पचहत्तर में इमरजेंसी लगते ही गिरफ्तार हुए। देखिए जब ये उन्नीस सौ चौहत्तर में स-, बिहार छात्र आंदो-, बिहार और यूपी बिहार के छात्र जो है छात्र आंदोलन कर रहे थे तो उसकी अध्य-, अध्यक्षता कर रहे थे। और जब ये संपूर्ण क्रांति की घोषणा किए तो जो भी स्पीच जहाँ जहाँ स्पीच दिए थे, मतलब वो उन इतना जोश भर देने वाली स्पीच थी ना जयप्रकाश नारायण की कि उसको किताब में भी लिखा गया, एक किताब तैयार किया गया स्पीच का, ठीक आप बोल सकते हैं। और उसके बाद से 1975 में जब इमरजेंसी लागू हुआ तो लगते ही जयप्रकाश नारायण को गिरफ्तार कर लिया गया और 1977 में ये इमरजेंसी हटने तक, मतलब इ-, इमरजेंसी उठने तक ये जेल और फिर जेल अस्पताल के बिस्तर पर रहे। देखिए 1975 में इमरजेंसी लगा, जयप्रकाश नारायण को गिरफ्तार कर लिया गया और 1977 में इमरजेंसी जब हटा तो जेल से तो छूट गए, लेकिन फिर जेल के अस्पताल में ये बिस्तर पर आए, इनकी तबीयत ख़राब हो गई। लास्ट में इनका इंतकाल हो गया 18 अक्टूबर 1979, यानी कि उन्नीस सौ उनासी को ये पटना में इंतकाल कर गए, इनकी मौत हो गई, ठीक। और जयप्रकाश नारायण ये एक खुद लेखक भी थे, कविता भी लिखते थे, निबंध और डायरी भी लिखते थे। और Total Revolution, Kamil Inqalab, उसके बाद से सर्वोदय, जेल डायरी, ये सब इन्हीं का क्रिएशन है, यानी कि तसनीफ़ है, ठीक, ये खुद लिखे थे। तो ये हो गया जयप्रकाश नारायण के बारे में जो कुछ भी आप लोग के बुक में दिया गया था वो सब कुछ मैं आप लोग को बता दी, ठीक। अब चलिए मैं आप लोग को इस चैप्टर को समझा देती हूँ कि आखिर Kamil Inqalab में जयप्रकाश नारायण इस चैप्टर में क्या लिखे हैं और क्या बताए हैं लोगों को, ठीक। तो देखिए जयप्रकाश नारायण चैप्टर की शुरुआत में क्या लिखे हैं और लोगों को क्या बताने की कोशिश किए हैं, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। इस तहरीक को मैं Kamil Inqalab की हैसियत से देखता हूँ। यहाँ पर जो है ना जयप्रकाश नारायण बोल रहे हैं कि इस तहरीक, इस आंदोलन को मैं Kamil Inqalab यानी कि संपूर्ण क्रांति की नज़र से देखता हूँ और मुझे यकीन है कि इसकी वजह से सियासी, मुआशरती, तालीमी और अखलाकी एतबार से बुनियादी तब्दीलियाँ वाक़ई होंगी। देखिए मैं आप लोगों को बोल रही हूँ ना, बस लैंग्वेज चेंज है। जो आप लोगों को हिंदी के चैप्टर नंबर 3 में पढ़ना है वही चीज़ आप लोगों को यहाँ पर भी पढ़ना है, बस यहाँ पर उर्दू लैंग्वेज का यूज़ कर दिया गया है, उर्दू के शब्दों का यूज़ कर दिया गया है, ठीक है। और आप लोग हिंदी पहले से जानते हैं अच्छे तरीके से, तो आप लोग का हिंदी का चैप्टर नंबर 3 है वो आसान लगेगा संपूर्ण क्रांति। लेकिन जब आप लोग इसको पढ़ेंगे ना, क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर 31 Kamil Inqalab पढ़ेंगे, तो वही बात यहाँ जो आप लोगों को चैप्टर नंबर 3 में पढ़ना है वही चीज़ आप लोगों को यहाँ पर भी पढ़ना है। बस जब आप इसको उर्दू में पढ़ेंगे तो ये आप लोगों के लिए टफ लगेगा। क्यों? क्योंकि आप लोग उर्दू उतने अच्छे तरीके से नहीं जानते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर उर्दू लैंग्वेज का यूज़ किया गया है और बोल रहे हैं जयप्रकाश नारायण कि मुझे यकीन है कि इस संपूर्ण क्रांति, इस Kamil Inqalab की वजह से सियासी, सामाजिक और आर्थिक रूप से बदलाव देखने को मिलेगा। और एक ऐसे नए हिंदुस्तान की तामीर हमारी कोशिश है। यहाँ पर जयप्रकाश नारायण बोल रहे हैं कि एक ऐसा नया हिंदुस्तान मैं देखना चाहता हूँ जहाँ का हर बाशिंदा खुश और मुतमईन ज़िंदगी गुजारे। यहाँ पर बोल रहे हैं जयप्रकाश नारायण कि मैं एक ऐसा नया हिंदुस्तान देखना चाहता हूँ जहाँ का रहने वाला हर एक इंसान, हर बाशिंदा खुश और मुतमईन ज़िंदगी गुजारे, शांति की ज़िंदगी गुजारे, ठीक। अमीरों और गरीबों के दरमियान वह दूरी नहीं होगी जिसे आज हम देख रहे हैं, यह माजी की बात हो जाएगी। यहाँ पर बोल रहे हैं जयप्रकाश नारायण कि मैं एक ऐसा नया हिंदुस्तान बनाना चाहता हूँ, एक ऐसा नया हिंदुस्तान देखना चाहता हूँ जहाँ का हर बाशिंदा खुश और शांति की ज़िंदगी गुजारे, मुतमईन ज़िंदगी गुजारे और अमीरों और गरीबों के दरमियान जो भेदभाव होती है ये जो दूरियां है जिसे हम लोग आज देख रहे हैं, ये दूरियां ख़त्म हो जाएगी। जात पात को लेकर जो लड़ाई होती है ये सब ख़त्म हो जाएगा और ये माजी की बात हो जाएगी, यानी कि गुजरे हुए ज़माने की बात हो जाएगी। ठीक, हरिजन, आदिवासी, मुसलमान, ज़रई मजदूर, बेज़मीन किसान और इस तरह के दूसरे पेशेवरों की हालत में तब्दीली पर पहले ध्यान दिया जाएगा। जब नया हिंदुस्तान का निर्माण होगा तो हरिजन, आदिवासी, मुसलमान, ज़रई मजदूर, बेज़मीन किसान, ये जितने भी दूसरे पेशेवर के पेशेवरों लोग जो हैं इन पर तब मतलब इनकी हालत में तब्दीली होगी, बदलाव होगी और इन पर सबसे पहले ध्यान दिया जाएगा। अगर ये तहरीक कामयाब होती है तो मुझे उम्मीद है कि समाजी हैसियत से नुमायाँ तब्दीलियाँ आएंगी। यहाँ पर बोल रहे हैं कि अगर ये तहरीक, अगर ये आंदोलन कामयाब होता है, सफल होता है, तो मुझे उम्मीद है कि समाज में बहुत बड़ा बदलाव आएगा। समाजी बुराइयाँ मसलन छुआछूत जो है, जात पात को लेकर लड़ाई होती है, ये ख़त्म हो जाएगा और इसको ख़त्म होना ही होना है। अगर इनकलाब को यानी कि इस क्रांति को सफल बनाना है तो सामाजिक ढांचे को मुझे बदलना होगा, हम लोगों को बदलना होगा। ठीक, समाजी बुराइयों को मसलन जहेज़ की भीख की नहीं करनी होगी। ये जो सामाजिक बुराई है, जहेज़ जो लेते देते हैं लोग, इसको ख़त्म करना होगा। मैंने तलबा से कहा है कि हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान जो ये लानत है इसे ख़त्म करना है। आप कहेंगे कि लड़कों के बाप तिलक दहेज़ मांगते हैं, जब तक हम अपने लड़कों के लिए तिलक नहीं लेंगे तो अपनी लड़कियों की शादी के वक्त कहाँ से देंगे? लड़कों के बापों की मांग को कैसे पूरी करेंगे? मुझे लड़कों और लड़कियों के वालिदीन से कहना है कि आपकी औलाद, आपकी औलाद जानवर नहीं, घोड़े बैल नहीं कि उसका सौदा किया जाए, या तो नहायत ही शर्म की बात है। यहाँ पर जो है jaiprakashnarayan बोल रहे हैं उन सभी लड़कों और लड़कियों के वालिदीन से, यानी कि माता पिता से ये बोल रहे हैं कि जो आप लोग दहेज़ लेना देना करते हैं, मैं आपको बता दूं, मैं उन सभी लड़के और लड़कियों के वालिदीन से कहना चाहता हूँ जो दहेज़ लेते हैं, उनसे मैं कहना चाहता हूँ कि आपके औलाद जो हैं वो कोई जानवर नहीं है, घोड़े बैल नहीं है कि आप उनका सौदा करें। ये कितना शर्म की बात है। सीता ने रामचंद्र जी को अपना खावंद चुना। यहाँ पर बोला जा रहा है कि सीता जो थी वो रामचंद्र जी को यानी कि राम जी को अपना खावंद यानी कि अपना पति चुनी थी। ठीक, जो कि पहले स्वयंवर हुआ करते थे, यानी कि तैराक हुआ करते थे रामचंद्र यानी कि राम जी। जहाँ लड़कियाँ अपने शौहर मुंतखब करती थी, आज लड़कियों के वालिदीन लड़कों के वालिदीन को पहले राज़ी करते हैं और वो कहते हैं कि आप, आप, आप पहले लड़के को राज़ी करें। देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं jaiprakashnarayan कि जहाँ पहले लड़कियाँ अपने शौहर को खुद चुनती थी, आज जो है ना लड़कियों के वालिदीन यानी कि लड़कियों के माता पिता लड़कों के वालिदीन यानी कि लड़कों के माता पिता को पहले राज़ी करते हैं और कहते हैं कि आप पहले अपने लड़के को राज़ी करें तब मैं कुछ कर सकूँगा। और फिर दहेज़ वगैरह मानते हैं, लड़की भी अच्छी चाहिए, उसके बाद से अम्बेसडर गाड़ी भी चाहिए, पैसे भी चाहिए, सोने की सिकड़ी भी चाहिए। ये जितना भी सारा चीज़ें है ना ये आजकल सबसे ज़्यादा चल रहा है। आप लोग खुद अपने आसपास के जो भी शादी जो मीडिएटर होता है, अगुआ आप बोल सकते हैं, गांव देहात में उसी को बोला जाता है, तो वो मतलब उससे पूछिएगा, ये सबसे ज़्यादा चलता है और आप लोग खुद देखे भी होंगे। मैं नौजवानों से पूछना चाहता हूँ कि क्या अपनी शादी के वक्त तुम जहेज़ तिलक चाहोगे?
नौजवानों के अंदर इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि वह कहे नहीं। यहाँ पर जो है ना jaiprakashnarayan बोल रहे हैं कि मैं नौजवानों से पूछना चाहता हूँ कि क्या तुम अपनी शादी के वक्त जहेज़ और तिलक लेना चाहोगे? तो नौजवानों के अंदर इतनी तो हिम्मत होनी चाहिए कि वह कहे नहीं, तिलक जहेज़ के लानत ख़त्म होनी चाहिए, ठीक। और ऊंच नीच के जो तफरक़े को लाजमी तौर पर ख़त्म कर देना चाहिए, जो कि ऊंच नीच को लेकर लड़ाई होती है। Kamil Inqalab का नज़रिया इस वक्त तक पूरा नहीं किया जा सकता जब तक समाज में इस तरह के तफरक़े मौजूद होंगे, ठीक है। Kamil Inqalab यानी कि संपूर्ण क्रांति तब तक सफल नहीं होगी जब तक कि इस तरह के नज़रिए को ख़त्म ना कर दिया जाए, जहेज़ और तिलक जो लेना देना है इसको ख़त्म ना कर दिया जाए, ऊंच नीच को जो तफरके है यानी कि ऊंच नीच का जो भेदभाव है, भेदभाव उसको ना ख़त्म किया जाए, तब तक ये जो है ना संपूर्ण क्रांति सफल नहीं होगी। अभी चल रही तहरीक का मकसद वजारत को ख़त्म करना या असेंबली का तोड़ना कतई नहीं है। इसकी मंजिल है Kamil Inqalab, पूरे तर्ज ज़िंदगी के अंदर बुनियादी तब्दीली लानी है। इस आंदोलन का मकसद, इस आंदोलन का जो मंजिल है, लक्ष्य है, वो है संपूर्ण क्रांति, पूरे भारत को नए सिरे से बदल देना है, ठीक है। भारत में पूरे अच्छे तरीके से बदलाव होनी चाहिए, पूरा भारत को मैं नया भारत देखना चाहता हूँ, नया हिंदुस्तान देखना चाहता हूँ। इसलिए मुकम्मल इस्लाह का तकाजा है कि हर पहलू से मुआशरे की सफाई हो, हर जगह से गंदगी की सफाई हो, जात पात को लेकर जहाँ पर भी लड़ाई होती है उसको ख़त्म किया जाए, तिलक दहेज को ख़त्म किया जाए, वरना अच्छाई पर बुराई हावी ही रहेगी और जो अच्छे मुस्तकबिल का हम ख्वाब देख रहे हैं वह कभी पूरा नहीं होगा। अगर, अगर इस तरह नहीं किया गया, हर तबके से, हर जगह से जो है ना इसकी सफाई की जानी चाहिए, नहीं तो अच्छाई पर बुराई ही हावी रहेगी और जो हम लोग अच्छे मुस्तकबिल, अच्छे भविष्य का जो ख्वाब देख रहे हैं, सपना देख रहे हैं, ये कभी पूरा नहीं होगा। लिहाजा ज़रूरत है कि पूरे मुआशरे की इस्लाह के लिए हम कदम उठाएं और टुकड़ों में इसे बांटें नहीं। हम लोग ना टुकड़ों में बांटें और ना बटें खुद। हमारी मंजिल बहुत अहम है लेकिन वह काफ़ी दूर है। हमारी जो मंजिल है, लक्ष्य है, वो बहुत इम्पोर्टेंट है, हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, लेकिन बहुत दूर है, काफ़ी दूर है। हमारा मकसद साले जमहूरियत है, अवाम की हुकूमत बनानी है। ये जो हमारा हिंदुस्तान है इस पर अवाम की हुकूमत चलनी चाहिए, जनता का जो है ना, जनता का शासन चलना चाहिए, मतलब जनता खुद अपने प्रतिनिधि को चुने, ठीक है। यहाँ पर जो है ना चुनाव जब होता है तो रातों रात वोट बैंक भी बदल जाता है। मैं लगातार गांधी के रास्ते पर जोर दे रहा हूँ। यहाँ पर जो है ना jaiprakashnarayan बोल रहे हैं कि मैं लगातार गांधी जी के बताए हुए रास्ते, वो जो रास्ते जो अपनाते हैं, शांतिपूर्ण प्रदर्शन करते हैं, तो वही रास्ते पर मैं भी जोर दे रहा हूँ। हम लोग भी क्या करें, शांतिपूर्ण प्रदर्शन करें। आप इसे मेरा खुतबा समझ सकते हैं, यानी कि आप मेरा उपदेश समझ सकते हैं, लेकिन मैं किसी पर कोई चीज़ ज़बरदस्ती नहीं लाता। अवाम अगर देश की जनता कुछ मांग कर रही है, ठीक, अगर देश की जनता की मांग है तो वो शांतिपूर्ण प्रदर्शन करें।
ठीक, हिंसा ना करें, अहिंसा को अपनाएं, यानी कि पुरअमन राह को अपनाएं, यानी कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन करें। ठीक है, अगर आप एक तशद्दुद करेंगे, अगर आप एक हिंसा करेंगे तो मद्दे मुकाबिल सौ करने के सलाहियत रखते हैं कि आपका जो प्रतियोगी है अगर आप एक हिंसा करते हैं तो वो सौ हिंसा करेगा। ठीक, इसीलिए आप पुरअमन को अपनाएं, यानी कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन को अपनाएं। ठीक, लिहाजा जहन से तशद्दुद की बात को बिल्कुल निकाल दें। इसीलिए आप लोग अपने मन से, अपने जहन से जो है ना हिंसा की जो आप लोग के अंदर भावना है वो निकाल दे। हिंसा नहीं करना है, अहिंसा की राह को अपनाना है, यानी कि पूरा मन शांतिपूर्ण प्रदर्शन करना है। ठीक है, यहाँ पर बोल रहे हैं कि अमन और जमहूरियत एक सिक्के के दो पहलू हैं। कि अमन यानी कि शांति और जमहूरियत यानी कि लोकतंत्र, तो ये जो दोनों हैं एक सिक्के के दो पहलू हैं, एक दूसरे के बगैर इनका वजूद मुमकिन ही नहीं है। अगर अमन और शांति है तो लोकतंत्र भी स्थापित रहेगा, और जब तक लोकतंत्र स्थापित है तो लोकतंत्र में अमन और शांति ज़रूरी है। तो इसीलिए ये जो दोनों हैं एक दूसरे के, मतलब एक सिक्के के दो पहलू हैं। चूँकि मुझे जमहूरियत में यकीन है, लिहाजा मुझे तशद्दुद में यकीन नहीं। बोल रहे हैं यहाँ पर जयप्रकाश नारायण कि मुझे जमहूरियत यानी कि लोकतंत्र में यकीन है, मैं लोकतंत्र पर विश्वास करता हूँ और इसीलिए मुझे तशद्दुद यानी कि हिंसा पर विश्वास नहीं, मैं हिंसा नहीं करना चाहता, मैं अहिंसा यानी कि अमन और शांति की राह पर चलना चाहता हूँ। ठीक, मुझे हिंसा पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं, मुझे लोकतंत्र पर विश्वास है, मुझे आवाम की सलाहियत पर भरोसा है, मुझे आवाम यानी कि जनता की योग्यता पर भरोसा है, इसलिए मुझे कतई नहीं चा इसलिए मैं कतई नहीं चाहता कि चंद बंदूक बरदार आवाम की कांधों पर सवार आवाम के नाम पर हुकूमत करें। मतलब यहाँ पर बोल रहे हैं जयप्रकाश नारायण, इसीलिए मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि बंदूक की नोक पर मैं इस देश की जनता पर क्या करूँ, राज करूँ, अवाम पर हुकूमत करूं। जब समाजी मसाइल तकलीफ़ हद तक पहुंच जाते हैं तब अवाम की बेचैनी नए हालात को जन्म देती है। और जैसा कि कार्ल मार्क्स ने कहा है कि क्वांटिटी क्वालिटी में बदल जाती है, मसाइल हालात में नुमायाँ तब्दीली के बायस हो जाते हैं। बदउनवानी के सिलसिले में आज वही सूरत हाल है। मतलब यहाँ पर बोल रहे हैं कि जब समाज में लोगों को जो तकलीफ़ दी जाती है वो तकलीफ़ जब हद से ज़्यादा बढ़ जाती है, समाज में ज़्यादा हिंसा फैल जाता है, ठीक है, बेरोज़गारी, भ्रष्टाचार सब ज़्यादा, ये सब ज़्यादा हो जाता है ना, लोगों को हद से ज़्यादा तकलीफ़ मिलने लगती है जनता को, ठीक है, तो जनता की बेचैनी नए हालात को जन्म दे देती है। और जैसा कि कार्ल मार्क्स का कहना है कि क्वांटिटी जो है ना वो क्वालिटी में बदल जाती है, यानी कि जनता जब एकजुट होकर, जब ढेर सारी जनता एकजुट अगर हो जाए तो वो जो क्वांटिटी है वो क्वालिटी में बदल जाती है। जनता अगर एकजुट होकर और किसी भी चीज़ जो मांग करने लगे एकजुट होकर, और अगर वो ठान ले कि हाँ मुझे सरकार से ये मांग कर लेनी है, तो वो जो क्वांटिटी है क्वालिटी में बदल जाती है और वो मांग कर लेती है। ठीक, तो वही यहाँ पर बोल रहे हैं बात, क्वांटिटी क्वालिटी में बदल जाती है। अगर एकजुट मिलकर काम करे तो हर चीज़ पॉसिबल है। तो अगर जनता एक साथ मिलकर जो है ना प्रदर्शन करे, शांतिपूर्ण प्रदर्शन करे, हिंसा ना करे, ठीक है, तो ये जो क्वांटिटी है क्वालिटी में बदल जाएगी। ठीक, और वही जो है वही हाल अभी हो रहा है। इसने हालात में नुमायाँ तब्दीली ला दी है और इनकलाबी तब्दीलियों के लिए ज़मीन तैयार हो चुकी है। यह तब्दीली आने वाली है, वरना यह समाजी ढांचा ही टूट जाएगा और बिखर जाएगा। मतलब वो बोल रहे हैं यहाँ पर जयप्रकाश नारायण, वही हाल हमारे साथ हुआ है, आज की जनता पर सबसे ज़्यादा अत्याचार हो रहा है, उनकी तकलीफ़ें हद से ज़्यादा है, मतलब हद से ज़्यादा बढ़ गई हैं, ठीक। और यही जो है ना तकलीफ़, मतलब आवाम की बेचैनी जो है ना नए हालत को जन्म दे दी है और सारी जनता जो है, जितनी भी जनता वो इकट्ठा हो चुकी है और ये जो हालत है नुमाया तब्दीली ला दी है, मतलब बहुत बड़ा परिवर्तन ला दी है। अब जनता चाहती है कि सरकार को उखाड़ फेंके, ठीक है। और उसके बाद से वही बोल रहे हैं कि अब जो है ना ये तब्दीली आने ही वाली है, अब परिवर्तन आने वाला है, जनता चाहती है कि देश परिवर्तित हो, ठीक है। इनकलाबी रहनुमाओं की खसूसियत ये होती है कि वह वक्त के धारे को पहचान लेता है। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अपनी पूरी ताकत से अदम तशद्दुद की राह अपनाकर मसाइल का, मसाइल के हल की तलाश करें। यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो इनकलाबी रहनुमा होता है, जो कि मतलब आंदोलन का अध्यक्षता करता है, वह वक्त के धारे को पहचान लेता है, कब क्या करना चाहिए उसको सब मालूम रहता है और आगे क्या होने वाला है ये सब कुछ जानता है वो, ठीक। और इसीलिए हमारी कोशिश होनी चाहिए कि पूरी ताकत से हम लोग शांतिपूर्ण प्रदर्शन करें, ठीक है, और शांतिपूर्ण राह अपनाकर जो है ना इस मसला, इस समस्या का हल निकालें। अपने मुल्क को इसी तरह की इनकलाब की ज़रूरत है, लेकिन कौन आगे आएगा, कौन मुल्क के लिए कुर्बानी देने को तैयार है, ठीक है। अपने मुल्क को इसी तरह की क्रांति की ज़रूरत है, लेकिन अपने मुल्क के लिए मतलब कौन आगे आएगा, कौन कुर्बानी देने के लिए तैयार है। अद्वैत फ़लसफ़ा के बानी शंकराचार्य ने अपनी उठती जवानी के दिनों में रूहानियत का प्रचार शुरू किया। जब स्वामी विवेकानंद ने वेदांत का फ़लसफ़ा शिकागो के अमेरिकी माहौल में आलमी बरदारी के सामने रखा तो वह नौजवान ही थे। गांधी जी ने जब जनूबी अफ्रीका में नस्ली इम्तियाज़ के खिलाफ जिहाद छेड़ा उस वक्त वह नौजवान थे। दक्षिण दक्षिण अफ्रीका के हिंदुस्तानियों के दरमियान ज़िंदगी की रूह उन्होंने ही फूकी। दोस्तों, रूहानियत नौजवान की कौत पर परवाज़ कौते परवाज़ चाहती है, लड़खड़ाते हुए बुढ़ा बुढ़ापे के यहाँ इतनी अहमियत नहीं। यहाँ पर बोलना चाह रहे हैं जयप्रकाश नारायण कि हमारा जो हिंदुस्तान है, इस हिंदुस्तान में ये जो क्रांति शुरू हुई है, संपूर्ण क्रांति, इसमें ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, छात्र और युवा है, जो नौजवान है, जिसके अंदर नया खून है, नया जोश और नया जुनून है, वो आकर इस क्रांति को सफल बनाएं। ये चाहते हैं, मतलब ये बता रहे हैं कि अद्वैत बानी शंकराचार्य ये भी जवानी में ही रूहानियत का प्रचार प्रसार किए थे। स्वामी विवेकानंद वेदांत फ़लसफ़ा ये अपनी जवानी में ही क्या किए, सामने रखा था अमेरिकी माहौल में, ठीक। और गांधी जी ने जब अफ्रीका में नस्ली इम्तियाज़ के खिलाफ जिहाद छेड़ा था, ठीक है, भेदभाव के खिलाफ, नस्ली भेदभाव, तो उस वक्त जो है ना वो जवान ही थे। तो ये जो है ना नौजवानों के अंदर वो नया जोश, नया हौसला और नया आप बोल सकते हैं जुनून होता है सफल बनाने का, क्रांति को सफल बनाने का। और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि इस क्रांति में, इस संपूर्ण क्रांति में ज़्यादा से ज़्यादा छात्र और युवा नौजवान शामिल हो, ताकि इस क्रांति को सफल बनाया जा सके, ठीक। और यहीं पर जो है आप लोग का चैप्टर कंप्लीट होता है। I think आप लोग का चैप्टर नंबर 31 बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। आप लोग का ट्वेल्थ क्लास का उर्दू तो मैं चैप्टर वाइज कंप्लीट करा ही रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में चैप्टर है, बट कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ही आप लोग का ट्वेल्थ क्लास का ऑल चैप्टर कंप्लीट होगा उर्दू का, वैसे ही मैं आप लोग को फटाफट ऑब्जेक्टिव कराना शुरू करूँगी और ज़्यादातर आप लोग ऑब्जेक्टिव पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि चैप्टर जब आप लोग पढ़ चुके हैं तो कहानी को जानते रहेंगे, जो भी चैप्टर में कंटेंट दिया गया है वो समझ चुके हैं ना, तो बस आप रिटन जो होता है सब्जेक्टिव तो वो तो लिख ही लेंगे, लेकिन बात आ जाती है ऑब्जेक्टिव जो कि डायरेक्ट गलत होता है। तो ऑब्जेक्टिव में कराना शुरू करूँगी जब ये आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के urdu kahkasha का बुक पूरे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा तो, और एक भी वीडियो आप लोग मिस नहीं करेंगे, ठीक। ऑब्जेक्टिव का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, एकदम ऑल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आप लोग को कराऊंगी, ठीक। तो धैर्य रखिए। उसके बाद से ट्वेल्थ क्लास का हिंदी तो चल ही रहा है, ट्वेल्थ क्लास का हिंदी भी कंप्लीट हो जाएगा, उसका भी ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। तो लगे रहिए पढ़ाई में और मेहनत कर दीजिए, आप लोग की मेहनत एकदम रंग लाएगी, बस और कुछ नहीं। बोला जाता है कि सफलता एक दिन में नहीं मिलती है, लेकिन ठान लो तो एक दिन ज़रूर मिलती है, ठीक है। संघर्ष में आदमी अकेला होता है, लेकिन सफलता जब मिल जाती है तो पूरी दुनिया उसके साथ होती है। तो आप लोग भी संघर्ष भले ही अकेले कर रहे हैं, लेकिन जब आप लोग को सफलता मिल जाएगी, आपका नाम टॉप लिस्ट में आएगा, जब आपका रिजल्ट हो जाएगा, तब जो है ना पूरी दुनिया आपके साथ होगी, आपका साथ देगी, ठीक। तो मतलब संघर्ष अकेले करिए आप लोग, मेहनत कीजिए बहुत ज़्यादा, ताकि पूरी दुनिया आपके साथ हो, ठीक। तो I think बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। और वीडियो को चारों तरफ शेयर कर दीजिएगा, अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दीजिए, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन की घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।